नमस्कार छात्रों। छात्रों, कक्षा आठवीं के हिंदी विषय के वर्ग में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत। छात्रों, मनुष्य ने कर्म, ज्ञान व विज्ञान के बल पर धरती का नाम रोशन किया है। छात्रों, विज्ञान कभी वरदान है तो कभी शाप है। इसी के आधार पर हम डॉक्टर प्र, प्रकाश दीक्षित इनकी धरती का आँगन महके इस कविता को देखने वाले हैं। डॉक्टर प्रकाश दीक्षित जी का जन्म है सन उन्नीस सौ उनतीस में उत्तर प्रदेश के इटावा शहर में हुआ था। ये आजीवन अध्यापक रहे। दीक्षित जी विविध पत्र पत्रिकाओं के संपादक भी रह चुके हैं। इन्होंने पत्रकारिता का कार्य भी बखूबी से निभाया है। इनके द्वारा लिखे गए वैचारिक लेख पाठकों को चिंतन करने के लिए विवश करते हैं। इनकी प्रमुख कृतियाँ हैं अर्चनांजलि, मंगलपद, दोहावली, राष्ट्रीय स्वर, ये इनके कविता संग्रह है। छात्रों, प्रस्तुत कविता में कविवर डॉक्टर दीक्षित जी ने कर्म, ज्ञान एवं विज्ञान की महत्ता स्थापित की है। इनका कहना है कि हम ज्ञान विज्ञान के बल पर भले ही आसमान को नाप ले, परंतु विनाशक शस्त्रास्त्र में शस्त्रास्त्र से मानवता को बचाना भी आवश्यक है। यह तभी संभव होगा जब समाज में सदाचार, स्नेह बढ़ेगा। छात्रों, इस कविता में कवि कहते हैं, धरती का आँगन महके कर्म ज्ञान विज्ञान से, ऐसी सरिता करो प्रवाहित, खिले खेत सब धान से। छात्रों, सरिता का मतलब है नदी, अभिलाषा मतलब इच्छा, प्रवाहित करना मतलब बहता हुआ, धान मतलब अनाज। इस कविता में कवि कहते हैं कि कर्म और ज्ञान विज्ञान की महत्ता के कारण धरती का आँगन महक रहा है। मनुष्य ने कर्म, ज्ञान व विज्ञान के बल पर धरती का नाम रोशन किया है। ज्ञान विज्ञान के बल पर धरती पर सभी खेत लहलहा लहलहा उठे हैं, ऐसी धारा प्रवाहित की है। कर्म, ज्ञान, विज्ञान के द्वारा धरती को संपन्न बना दो। आगे कवि कहते हैं, अभिलाषाएँ नीत मुस्काए आशाओं की छाह में, पैरों की गति बंधी हुई हो विश्वासों की राह में। अभिलाषा का मतलब है चाह या कामना। कवि के मतानुसार आज वर्तमान युग मनुष्य की अभिलाषाएँ यानी चाह आशाओं की छाह में नित मुस्का रही है।
मनुष्य को आशा है कि आज नहीं तो कल उसकी सारी कामनाएँ पूरी होंगी। इसीलिए उसके पैर बड़े विश्वास के साथ प्रगति पर तेज़ी से आगे ही बढ़ रहे हैं। शिल्पकला कुमुदों की माला वृक्षस्थल का हार हो, फूल फलों से हरी भरी इस धरती का श्रृंगार हो। छात्रों, कुमुद का मतलब है कमल, वक्षस्थल मतलब छाती, सीना। कवि के मतानुसार इस धरती पर मानव जिसने कर्म करके शिल्पकला का निर्माण किया है, यह शिल्पकला कमल रूपी फूलों की माला जैसी है, जिससे इस धरती का गौरव बढ़ रहा है। वह धरती के गले का हार है। कवि की हार्दिक कामना है कि यह धरती फूलों फलों से संपन्न हो और धरती का श्रृंगार में वृद्धि हो। छात्रों, आगे कवि कहते हैं, चंद्रलोक या मंगल ग्रह पर चढ़े किसी भी यान से, किंतु न हो संबंध विनाशक असरों का इंसान से। कवि कहते हैं कि आज का युग, आधुनिक युग में मानव ने कई क्षेत्र में काफ़ी प्रगति कर ली है। उसने ज्ञान, विज्ञान के बल पर आसमान को नाप लिया है। वह चंद्रलोक या मंगल ग्रह मंगल ग्रह पर भी अपने अंतरिक्ष यान से जा सकता है। उसने चतुर्दिक प्रगति कर ली है। उस पर किसी भी प्रकार की रोक टोक नहीं है, परंतु उसका विनाशक अस्त्रों से किसी भी प्रकार का नाता नहीं होना चाहिए। उसे मानवता की रक्षा करनी चाहिए। आगे कवि कहती है, सांस सांस जीवन पट बुनकर प्राणों का तन ढांकती, सदाचार की शुभ्र शलाका मन सुंदरता आंकती। इस धरती ने सांस सांस का जीवन पट बुनकर सभी के प्राणों का तन ढक दिया है। शलाका का मतलब है सलाई, आंकना मतलब अंदाज लगाना। कवि के अनुसार सदाचार व स्नेह के द्वारा ही मानवता का विकास होगा। सदाचार रूपी शुभ्र शलाका मन की सुंदरता को आंकने का काम करेगी। मानवता के विकास के लिए सभी को सदाचार एवं स्नेह को अपनाना चाहिए।
प्रतिभा का पैमाना, मेधा की ऊंचाई नापता, मानवता का मीटर बन मन की गहराई मापता। कवि कहते हैं कि प्रतिभा का मानदंड बुद्धि के ऊंचाई नापने का काम करता है। सभी के हृदय में मानवता निर्माण होनी चाहिए। मनुष्य को मानवता का मीटर बनकर के दिल की गहराई मापने का कार्य करना चाहिए। अर्थात मानव की प्रतिभा को मानवता के लिए कार्य करना चाहिए। आगे कवि कहते हैं, आत्मा को आवृत्त कर दे स्नेह प्रभा परिधान से, करे अर्चना हम सब मिलकर वसुधा के जयगान से। छात्रों, वसुधा का मतलब है धरती। कवि कहते हैं कि मनुष्य को अपनी आत्मा स्नेह रूपी प्रकाश से ढक देना चाहिए। स्नेह से व्यक्ति को अपना आत्मा स्वयं प्रकाशित करना चाहिए। जब ऐसा होगा तब धरती पर मानवता का विकास होगा। हम सभी को मिलकर धरती का जयगान करने के लिए पूजा अर्चना करनी चाहिए। इस तरह छात्रों, हमें कर्म, ज्ञान, विज्ञान को अपनाना चाहिए। हमें विनाशक असरों के किसी भी प्रकार का नाता नहीं रखना चाहिए। मानवता के संरक्षण की भरमसक कोशिश करनी चाहिए। हमें सदाचार व स्नेह को अपनाना चाहिए। इस तरह कवि डॉक्टर प्रकाश दीक्षित इनकी धरती का आँगन महके इस कविता को अपनी कॉपी में लिखना है और इसके आगे का स्वाध्याय पूर्ण करना है। धन्यवाद।